Hello guys, welcome to TECHKY YASSER YouTube channel. And guys, OnePlus Nord CE 3 Lite 5G smartphone के बारे में तो आप सभी को पता होगा, अंडर 20,000 रुपीस में इंडियन मार्केट में काफी ज्यादा पॉपुलर स्मार्टफोन है, काफी ज्यादा सेल होता है। अब फाइनली OnePlus इसके successor OnePlus Nord CE 4 Lite 5G smartphone को कुछ ही टाइम में इंडियन मार्केट में लॉन्च करने वाला है। ना बस के लीक्स आना यहाँ पर स्टार्ट हो चुके हैं, इसका फर्स्ट लुक यहाँ पर बाहर आ चुके हैं, एज वेल एज कुछ स्पेसिफिकेशन वगैरह लीक हो गया है। इंडियन मार्केट में आपको क्या कुछ प्राइस पॉइंट पे देखने को मिल सकता है, कंप्लीट डिटेल देने वाला हूँ। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पर Nord CE 4 Lite 5G smartphone के India Launch के कंफर्मेशन को लेके। तो ये इंडिया की BIS certification website पर लिस्ट हो चुका है। तो एक बार BIS certification website पर कोई स्मार्टफोन लिस्ट हो जाता है तो डेफिनेटली एक महीना 40 दिन के आसपास जो है उसके बाद में स्मार्टफोन इंडियन मार्केट में लॉन्च होते हुए दिखता है। तो ये BIS certification पर आ चुका है, तो डेफिनेटली आप पकड़ के चलो मई की लास्ट में या आप कह सकते हो जून की फर्स्ट वीक में आपको इंडियन मार्केट में लॉन्च होते हुए दिख सकता है। अब बिना टाइम वेस्ट करे फटाफट से ये स्मार्टफोन के जितने भी स्पेसिफिकेशन वगैरह लीक हो गया है वो आप लोग के साथ में शेयर कर देता हूँ। Build design and first look की अगर हम बात करें, ये फर्स्ट लुक आप यहाँ पर से देख सकते हो। बताया जा रहा है बैक में डुअल कैमरे का सेटअप रहेगा, ये बार वर्टिकल लाइन में कैमरा सेटअप रहेगा। Then आपको एक फ्लैश देखने को मिलेगा। वैसे इसका डिजाइन आपको कैसा लगा मुझे बताना नीचे कमेंट्स में। डिस्प्ले की बात करें तो ये आप कह सकते हो स्मार्टफोन का हाईलाइटिंग फीचर रहेगा, क्योंकि इससे पहले हमने जितने भी लाइट सीरीज के फोन देखे थे OnePlus की तरफ से आपको आईपीएस डिस्प्ले मिलता था, लेकिन ये बार आपको 6.67 इंच का एक सेंटर पंच होल के साथ में 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में एक एमोलेड डिस्प्ले दिया जाएगा, जो कि मेरे हिसाब से लाइट सीरीज के लिए काफी सही बात है। रैम एंड रोम की अगर हम बात करें, डेफिनेटली आपका एट टू नाइनटी एट से बताया जा रहा है बेस वेरिएंट स्टार्ट होगा। तो आपको एक टू फिफ्टी सिक्स वाला वेरिएंट भी देखने को मिलेगा। साथ ही में बताया जा रहा है यूएफएस 2.2 का स्टोरेज टाइप रहेगा and L P D D R four X वाला रैम टाइप भी यहाँ पर दिया जाएगा। परफॉर्मेंस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर चिपसेट लीक हो गया है कि यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन का सिक्स जेन वन वाला एक फाइव जी चिपसेट मिलेगा, जो कि फोर एम टेक्नोलॉजी पे बेस्ड रहेगा। कैमरास की बात करें तो अकॉर्डिंग टू लीक्स बताया जा रहा है यहाँ पर आपको बैक में डुअल कैमरे का सेटअप मिलेगा, फिफ्टी मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर रहेगा, then एक टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर रहेगा, जबकि 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया जाएगा। एंड्रॉइड वर्जन एंड यूआई की अगर हम बात करें तो Android 14 out of the box मिल जाएगा। ऑक्सीजन ओएस पे यहाँ पर ये रन करेगा। सेंसर्स यहाँ पर आपको सारे देखने को मिल जाएंगे। ये बार बताया जा रहा है आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलेगा, फेस अनलॉक का फीचर रहेगा। अब 3.5 हेडफोन जैक का सपोर्ट रहेगा नहीं रहेगा फिलहाल के लिए कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन बताया जा रहा है डुअल स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट यहाँ पर दिया जाएगा। बैटरी लाइफ की अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी इंप्रूवमेंट करा जाएगा। बताया जा रहा है ये बार आपको फिफ्टी फाइव हंड्रेड एम एच की एक बड़ी सी बैटरी मिलेगी टाइप सी पोर्ट के साथ में। एंड फास्ट चार्जिंग को लेकर दो पॉसिबिलिटीज बताई जा रही है, या तो यहाँ पर आपको 67 वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलेगा या 80 वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी देखने को मिल सकता है। सो गाइस ये ओवरऑल यहाँ पर कंप्लीट कुछ स्पेसिफिकेशन वगैरह लीक हो गए थे upcoming Nord CE 4 Lite smartphone को लेके। अब बात कर लेते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज के बारे में, क्या कुछ प्राइस पॉइंट हम ये स्मार्टफोन की एक्सपेक्ट कर सकते हैं इंडियन मार्केट के लिए। तो जैसे कि आप सभी को पता है जो OnePlus Nord series की जो लाइट वाले स्मार्टफोन की हिस्ट्री रही है कि ये मतलब जो अफोर्डेबल प्राइस पॉइंट पे जो लोग को OnePlus फोन परचेस करना है उन लोगों के लिए OnePlus वाले लॉन्च कर दे। एंड हमने देखे जितने भी अभी तक के लाइट सीरीज के फोन आए आपको ट्वेंटी थाउजेंड या उसके अंदर की प्राइस पॉइंट पे देखने को मिलता है। तो Oneplus ने हाँ एमोलेड डिस्प्ले जरूर डाल दिया है, लेकिन Oneplus डेफिनेटली इसकी प्राइस पॉइंट जो अंडर ट्वेंटी थाउजेंड या बीस से इक्कीस हजार रुपए के बीच में ही रखने वाले हैं। तो आप एक्सपेक्ट करो इसकी प्राइस पॉइंट जो आपको एटीन ट्रिपल नाइन या नाइनटीन ट्रिपल नाइन के आसपास देखने को मिल सकती है। मुझे कहता मुझे कम सेक्शन में बताना OnePlus Nord CE 4 Lite smartphone की आपको फर्स्ट लुक कैसे लगे एंड जो भी स्पेसिफिकेशन वगैरह लीक हो गया है इसको देखते हुए आपके हिसाब से इसकी इंडिया प्राइस पॉइंट क्या होनी चाहिए मुझे बताना नीचे कमेंट्स में। सो होप कि पसंद आई होगी एंड अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you.